आप सभी को नमस्कार। आप सभी के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी लेकर के आया हूँ। इसका इंतज़ार भी था आप सभी को। 17 मार्च 2024 को होने वाली यूपीपीसीएस परीक्षा स्थगित हो चुकी है। आयोग ने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। नोटिफिकेशन मैं Azad IAS Academy के टेलीग्राम चैनल पर डाल देता हूँ, आप लोग देख लीजिए। ये है, अभी कम्युनिटी में भी लगा दूंगा। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है, 7 मार्च को आज ही आया है। बहुत आप लोगों के मन में प्रेशर था, इस समय आप लोग इतनी दुविधाग्रस्त थे और हम इसी नोटिफिकेशन का इंतज़ार कर रहे थे। मैंने दो दिन पहले आप लोगों ने देखा होगा मेरे वीडियोस पड़े, मैं आपको कहता था कि आप लोग पढ़ाई करिए, नोटिफिकेशन आपका आ जाएगा और फाइनली परीक्षा आपकी पोस्टपोन हो गई। ठीक है, तो आज जो है ये विज्ञापन आपका आया, इसमें लिखा हुआ है कि जो आपका विज्ञापन संख्या थी आपकी 1 जनवरी 2024 को आपका ये फॉर्म आया था। इसके अंतर्गत विज्ञापित सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024 के संदर्भ में एतद द्वारा सूचित किया जाता है कि आयोग द्वारा प्रश्नगत परीक्षा 17 मार्च 2024 को प्रस्तावित थी। उक्त परीक्षा अपरिहार्य कारणों से स्थगित कर दी जाती है। प्रश्नगत परीक्षा जुलाई माह में संभावित है, इसकी सूचना जल्द ही दी जाएगी। तो जुलाई माह की तिथि जो है आयोग ने बताया है। अब जुलाई माह में कौन सी डेट को होगा अभी ये तय नहीं किया गया। हो सकता है कि पूरा का पूरा एग्जाम कैलेंडर आए रिवाइज्ड होकर के, क्योंकि समीक्षा अधिकारी की परीक्षा भी आपकी पूरी तरीके से इससे जो है री एग्जाम का भी डेट आना है और मेंस की परीक्षा पूरी तरीके से वो सब तिथियां चेंज होंगी, तो पूरा का पूरा कैलेंडर डिस्टर्ब हो गया है। तो अब निश्चिंत हो जाइए, लेकिन अब पढ़ना बहुत है, मतलब अब आप द्रुत गति से पढ़िए, तीव्र गति से पढ़िए। अब जो समय मिला है मैं आपके साथ लगूंगा और हर चीज़ आपको ए टू जेड पढ़ाएंगे पूरा का पूरा। अभी 26 मई को UPSC का एग्ज़ाम है और इसके बाद फिर आपका जुलाई में पीसीएस परीक्षा होगी और आरओ का एग्ज़ाम भी इसी के आसपास होगा। अभी तो चुनाव है, तो ये एक बहुत अच्छा निर्णय है आयोग का। एक बार फिर से आयोग को हमारी तरफ से बहुत बहुत जो है धन्यवाद। आपने आर ओ आर ओ में री एग्ज़ाम को लेकर के जिस तरीके से शासन के द्वारा प्रयास किया गया और आयोग का नोटिफिकेशन उस पर भी अभी जल्द ही आ जाएगा। ये जो स्थगित वाला था ये बहुत ज़रूरी था। जो बच्चे संघर्ष में थे, आंदोलनरत थे, उनका एक तो पूरा समय ख़राब हुआ था और इतनी नकारात्मकता हो गई थी पेपर को लेकर के। अब देखो एक बार फिर से यूपीपीसीएस में रिफॉर्म की ज़रूरत है। जो एक विश्वास बच्चों का ख़त्म हुआ था आयोग के प्रति, फिर से उसको जो है रीस्टैब्लिश करने की ज़रूरत है। परीक्षाएं शुचितापूर्ण और पारदर्शितापूर्ण कराने की ज़रूरत है। मेहनत फिर करेंगे, ज़बरदस्त तरीके से करेंगे। और ये भी मैं आपको बता दूं कि जो पद थे आपके, उनकी संख्या बढ़ेगी और अच्छे खासे पद आपको जो है देखने को मिलेंगे। तो ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ गया है, एक बार आप देख लीजिएगा। मैं इसको टेलीग्राम में डाल रहा हूँ, Azad IAS Academy, Azad UPPSC academy दोनों में। आपकी प्रतिक्रिया क्या है ज़रूर बताइएगा। आप बहुत डिस्टर्ब थे। यदि मैंने एक वीडियो, दो वीडियो मैंने डाले हैं पोस्टपोन के, आज़ाद UPPSC Academy में जाके देख लीजिएगा।
तो उसमें आपकी प्रतिक्रिया बहुत, मतलब क्योंकि आप दुविधाग्रस्त हो चुके थे तो आप अपनी प्रतिक्रियाएँ दे रहे थे और बहुत सारे बच्चे चीज़ें समझ भी रहे थे, क्योंकि और हमारी डिमांड थी। मैं हमेशा हर एक सेशन में यही बोलता था कि बच्चों का एग्ज़ाम बढ़ना चाहिए, वो आयोग ने मान लिया, इसके लिए आयोग को बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सारे प्लेटफॉर्म ने बोला भी था कि डेट बढ़ रही है, तो वो चीज़ हो चुकी है फाइनली। तो एक बार फिर से आप सभी को मेरे तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। अब जो समय बचा है इसमें लग के मेहनत करते हैं। मैं फिर से पूरी नई प्लानिंग, नई रणनीति के साथ आप लोगों से जुड़ रहा हूँ। आज शाम को जो है, कल मेरा शाम को आठ बजे आपका लाइव सेशन होगा। अभी प्रयाग बैच 2025 के लिए हमारे सेशन चल रहे हैं। अब 2024 के लिए मैं नए सेशन लेकर के आऊँगा, पूरी रणनीतिक वीडियो आएंगे और इसके बाद जो है पूरी तैयारी करेंगे, कंप्लीट तैयारी करेंगे बढ़िया से। रिवीजन को लेकर के भी हम वर्क करेंगे और आ, जो आपका समीक्षा अधिकारी का री एग्जाम को लेकर डेट होना है उसका मैं वर्कशॉप सेशन स्टार्ट कर दूंगा। समीक्षा अधिकारी का अलग रखेंगे, उसके लिए हम अधिकारी बैच लेकर के आ रहे हैं, और UPPSC के लिए अलग से हम पूरा का पूरा एक नया बैच जो पूरा का पूरा रिवीजन कराएगा उसके लिए कंप्रीहेंसिव बैच आप सभी के लिए आएगा। तो जल्दी आपको मिलता हूं मैं। आ, अभी के लिए मन में सुकून ले आइए, तनाव ख़त्म करिए और बढ़िया से पढ़ेंगे, ज़बरदस्त पढ़ेंगे। अपनी प्रतिक्रिया कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सभी का, शुक्रिया।